प्रतियोगी परिक्षाओं की तैयारी कर रहे चात्रों के लिए निशुल कसंचालित अभियोदय कोचिंग में स्मार्ट क्लास का उद्गाटन किया गया स्मार्ट क्लास में लाइव क्लास की सुविधा मिलेगी इसे की अन्य प्रतियोगी परिक्षाओं की अभियरती भी पर हाई कर सकेंगे इस दोरान डीम से चात्रों ने परिक्षा की तैयारी कैसे करें समय मैनेजमेंट कैसे करें कितने घंटे पर हाई करें परिक्षा को लेकर तानाव से कैसे निप्टें सिविल सर्विस में कौन से विशेच उने आदी सवाल पूछे डियम दोरा चात्रों को विस्तार पूरवक उनके सवालों का जवाब दिया गया एवं सफलता के टिप्स भी दिये उन्होंने कहा कि समय को लेकर चात्र परेशान ना हूँ साथ से आठ घंटे की पढ़ाई में सिविल सर्विसेज पास की जा सकती है केवल जरूरत है कि अपना एनरजी केवल पढ़ाई में ही लगाई जाए आन्य चीजों से दूर रहा जाए उन्होंने कहा कि उनके दौरा समय समय पर आकर चात्रों को खलास दी जाएगी इस दौरान मुख्य विकास अधिकारी संजीव कुमार मौर्य समाच करल्याण अधिकारी एमपी सिंग विलाविद्यालन इरिक्षक गोविंद रम अभ्यूदय कोचिंग के कोडिनेटर वा आन्य संबंदेत अधिकारी करमचारी गड़ उपस्थित रहे बरेली में एससपी के आदेश पर चला जा रहे सखन चाकिंग अभ्यान के दौरान आज उत्थाना इजद नगर की हवाई अधिकार ने निताल रोड बेरियर वन चौखी पर च्रेकिंग अभ्यान चुलाया गया साथ में ट्रैफिक पुलिस भी मगजूद रही बरेली जिले में एससपी के आदेश अनुसार बिना हेलमिट और तीन सवारी वालों की शामता गई ज्यादा तर चौराहों पर ट्रैफिक पुलिस और थाना पुलिस दौरा चेकिंग अभ्यान चलाय जा रहा है बरेली शेहर में बिना हेलमिट पर चालान किये जा रहे हैं। पहले हेलमिट फिर कोई काम अब नहीं चलेगा कोई बहाना अब तो हर हालत में लगाना ही होगा बाइक चलाते समय हेलमिट के आधार पर चेकिंग अभ्यान के दौरान बरेली के हर चोराहे पर ट्रैफिक पु पुलिस की गर्मी के कारण हुई हालत खराब एससपी के आदेश का बालन करते हुए चिर्जलाती धूप में भी चेकिंग अभ्यान चला जा रहा है कि इस दोरान कई पुलिस कर में बीमार हो गए बुलंद शहर खानपूर थाना चेतर में किशोरी के अपहरण के बाद दो संपरदाई में तनाव का माहुल व्यापत है घटना के विरोध में लोगों ने खानपूर कजबे का बाजार बंद रखा और किशोरी को बरामत की मांग की कजबे के पीडित पक्ष ने एक विवाह मड़प में दो पहर को पंचायत करने का एलान किया है इससे पुलिस अलर्ट मोड पर आ गई है सियाना और खानपूर पुलिस कजबे में तेनाद कर दी गई है पीडित के सुझनों का आरूप है कि रविवार की आधी रात कजबे का ही एक गैर संपरदाय का युवक उनके घर आया और उनके घर में सूरही किशोरी को बहला फुसला कर अपहरन कर ले गया आरोपित समीर के साथ तीन अन्य युवकों ने किशोरी का अपहरण करने में सहीो किया सुजनों ने आरोपित युवक के सुजन से किशोरी के अपहरण का विरोध जताया तो उन्होंने पीडितों के साथ मारपीट कर दी किशोरी के सुजनों से मारपीट के विरोध में कजबावासियों ने मंगलवार को बाजार बंद कर दिये और आरोपियों के खिलाफ किरिफतारी तथा किशोरी की बरामदगी की मांगी प्रचंड गर्मी इंसान से लेकर पशू पक्षियों को जला रही है अलकि इंसान जहां खुद को इससे बचाने के लिए तरह तरह के उपाई कर सकते हैं लेकिन जानवर ऐसा नहीं कर सकते हैं ऐसे में लखन उस्ति जू में वहां के पशू के लिए खास संतिसाम किये गए हैं उनके बाडू में स्प्रिंकलर और कूलर आदी लगाए गए हैं पानी में रहने वाले चानवरो की सुवधा के लिए दो बहर के समय लगातार पानी को पदला जाता है जिससे पानी का तापमान बढ़ने से इन्हें तिकत न हो इसके साथ ही उनके खान पान का भी खास ख्याल रखा जा रहा है लखनो प्राणी उद्यान के उपने देशक डॉक्टर उतकर शुक्ला ने इस संबंध में चाना हर साल गर्मี่ और सर्दी और बरसाद एक प्रकरतिक चीजैं हैं जो हर साल चिडियों के लीए प्रिपर्पर रहता है और जिसकी तयारिया रहती है गर्मियों के लिए हम लोग mainly जो है आपने बाड़े देखे होंगे ज़्यादातर बाड़ों में हमारे हैं greenery बहुत एक तो पेड़ पौदे बहुत लगे हुए हैं तो इसलिए हर बाड़े में छाया पेड़ों की रहती है मगर इसके अलावा भी जैसे चिडियों के लिए खस या जो नरकुल की चटाई होती है उसका इंतजाम किया है सब जगे जो पानी वाले बाड़े हैं जिसमें उसमें कोशिश ये रहती है कि बारा बज़े से लेके चार बे तक उसमें fresh water है जिससे पानी का temperature है जो बहुत जाद बढ़ेना इसके साथ ही जो sprinklers आपने कई जगे लखे हैंगों जो फुआरे लगे हूँ है वो नमी रखते हैं सारे वाड़ों में और वो चलते रहते हैं हर जगे और खाने में जो seasonal fruits आते हैं जैसे तरबूज होगी खर्भूजा हो गया है बुट्टा आ रहा है खीरा है ककड़ी है आम है इसका समावेश भी जो है खानों में कर देते हैं जिसमें जो शाका हरी जानवर है उनके भोजन में पानी की जो quantity वो ज्यादा बनी रहे इसके से उनकी लड़ने की प्रतीते की शमता जो है बड़ी रहे इसके अलावा जो हम लोगों ने ववस्था करी है उसमें जो है मेंली जो हम लोग ये रखते हैं कि जो बाड़ा है वहाँ पर ऐसी कोई जगे ना हो जहां पर धूब डारेट जानवर पर रहे और वह बिना च्छा करते हैं उसके लिए ग्रीन कर्टन लगाया जाते हैं आपने जगे जगे जेगे देखे होंगे और इस तरही सारी वीवस्था इस परकार रखी है और जो कमरे हैं बाड़ों में में बाद यह है कि जो में कमरे हैं जिसमें वो खाना खाते हैं या अंदर रहते हैं वहाँ पर अधिकाशता कूलर की विश्था है जो कमरे वाले जानवर है जैसे शेर है तेंदवा है चिंपैंजी है बंदर है और भी जो जानवर है भालू है उ उनको इस तरह की वज़ता रखते हैं कि यो कूलर में जल्दी से जल्दी चले जाएं। मकान बनाने के लिए जिन्दगी भर की पूंजी, जिन्दगी भर की कमाई, पाई पाई जोड के अगर बचाई तो मकान बनाने में खर्चा करते हैं। हमारे कई भाई भएनों थे, अलगअलग शहरों में, बिल्दर ने प्लाट काटे, या प्लाट काटने वाले ने प्लाट काटे, खेत में काटे, दूसरी जगे काटे, मैं मानता हूं जब वो कालोनी बन रही थी तब ये ध्यान देना चाहिए था कि ये बैद बन रही है कि अब बैद बन रही है हमारे वो भाई बैंग जो मकान बनाना चाहता है उसका क्या दोस जहां पिलाट मिला थोड़ा सस्ता मिल जाता है क्योंकि कमाई ही नहीं जाता तो अपनी जिन्द की भर की पूजी लगा के पिलाट खरीद लिया और वहां धीरे धीरे पाई पाई जोड़के अपना मकान भी बना लिया अब जब मकान बन गया तब सरकार आई और कहा ये तो अवैद है मेरे बेहन और भाईयो ये न्याए नहीं है कालोनियों की कालोनिय अवैद कालोनी यह मकान नहीं बन सकते यह नक्स अपास नहीं हो सकता यह खरीदी विक्री नहीं हो सकती अवैद मतलब क्या हम अपरादी हो गए यह अवैद का कलंग इन कालोनियों के नाम पर जो माथे पर लगा था आज उस कलंग को मिटाने हम आए हैं काय की अवैद क्या हमने कोई गलत कमाई से खरी थी अपने खुन पसीने की कमाई से अपना आस्याना बना लिया उसको क्यों अवैद कहा जा रहा है और इसलिए देखे सोच का सोच का अंतर है एक तरफ हम गाव में मुक्पमंत्री बुओाबास यह धिकारी होगना चला रहे और जिनके बास रहने के लिए जमीन का तुक्ड़ा नहीं है उनको निसूल के रहने के जमीन का तुक्ड़ा दे रहे हैं हम सहरों में भी वर्सों पुराने कब्जाधारी जो गरीब हैं उनको पट्टा दे के मालिक बना रहे हैं और एक तरफ जिनने जिन्दगी भर की कमाई लगा के अपना मकान बनाया उनको हम अवैद ठेरा रहे हैं ये अवैद ठेराने का निरने ही अवैद है इस निरने को मैं समाप्त करता हूँ अब निमित कालोनियों की तरफ इन कालोनियों में बिकास के लिए उपलब्धता के आधार पर रासी उपलब्ध कराएंगे रेगुलर कालोनियों की तरफ रासी उपलब्ध होगी और जैसे जैसे पैसा आता जाएगा विकास के कामबा होते जाएंगे जितनी जरूरी अदो संदस चनाएं है बिजली है पानी है धीरे धीरे अदिये देखो रहती तो जनता ही है या कौन रहता है जनता ही तो रहती है कि जनता है तो बिजली नहीं दोगे कांग्रेस का साथ मतलब जनता का विकास कांग्रेस ने जनता से किये अपने हर वादे को पूरी इमानदारी और निश्ठा के साथ निभाया है लोगों से किये हर वादे को पूरा करने की परंपरा और द्रिड संकल्प लिए कांग्रेस ने मद्य प्रदेश की जनता से भी कुछ वादे किये हैं जिने हर हाल में कांग्रेस पूरा करेगी सबसे पहले सभी घरों में मातर 500 रुपे में गैस सिलेंडर दिया जाएगा उसके बाद हर महीला को 1500 रुपे प्रति महीने की धनराशी दी जाएगी इसी के साथ सभी को 100 यूनिट बिजली माफ और 200 यूनिट बिजली हाफ की पहल भी कॉंग्रेस द्वारा की जाएगी कॉंग्रेस ने देश की जनता को जो भी सपने दिखाए हैं वो हर हाल में सच करके दिखाए हैं और यही कारण रहा है कि इस बार देश की जनता ने हिमाचल और करनाटक से भाजपा को जड़ से उखाड फेका और कॉंग्रेस को भारी भौमत के साथ विजे दिलाई करनाटक में कॉंग्रेस ने जनता से किया हर वादा निभाया है अब बारी है मद्यवर्थ और उनसे ना कड़ा करके ये कही ना कहीं से राश्पती जी का अपमान जो है वो किया जा रहा है तो हम लोग चाहते हैं कि पहला जो सेशन जो है जो भी हो रहा है इसका सभी विपक्ष के दल मिल करके जो है बॉइकट कर दो हमसार की जो नोट आया है ऐस्मुञा पड़े बेगाओ यह आप लोग जैसे देख रहे हैं वैसे हम भी देख रहे हैं कि भई यह समझ भी नहां कि प्रस्तचार करने के लिए 2000 के नोट लाए गयद को फिर खतम करने के लिए 2000 के नोट जो है वो गैप किया जारा है लाने वाले भी यहाई थि हटाने वाले भी यह हैं पहले वाले नोट बंदी का फाइदा बता दो और इसका फाइदा क्या होगा ये बता दे लेकिन कोई लाजिक नहीं है लॉजिकल बाते हैं उसलिए ये सारी चीजे खाली अपा क्या फाइदा है नहीं है देखती रहिए डीबी भारती समचार नजर हर खबर पर